नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक स्कंदगुप्त, उसी की रंगमंचीय संभावनाएं, इस विषय पर आज बात करेंगे। रंगमंचीय संभावनाएं अर्थात इसको रंगमंच पर प्रस्तुत करने में क्या चुनौतियां आने वाली है या फिर इसे आसानी से रंगमंच में प्रस्तुत किया जा सकता है। कह सकते हैं कि थिएटर में दिखाया जा सकता है या फिर क्या है, मंच में मंचित किया जा सकता है। तो इसे मंचित करने में क्या समस्याएं हैं या क्या आसानी है, इसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ये टॉपिक एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। अगर आप विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों को देखेंगे तो आप पाएंगे कि इससे नियमित रूप से प्रश्न पूछे ही जाते हैं। साथ ही स्कंदगुप्त नाटक से संबंधित और भी जो प्रश्न है या फिर इस नाटक का जो कथासार है वो भी आपको इस चैनल में मिल जाएगा। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। पहले प्रसाद और रंगमंच, अर्थात रंगमंच के बारे में, स्टेज के बारे में इनका क्या विचार था, इसको देखते हैं, है ना। सामान्यतः नाटक की रचना में रंगमंच को केंद्र में रखा जाता है, है ना। अर्थात सामान्यतः ये समझा जाता है कि पहले रंगमंच को ध्यान में रखते हुए ही, है ना, नाटक को लिखा जाता है कि किस तरह से इसको मंच में मंचित किया जाना है, अर्थात किस तरह से इसको थिएटर में प्रदर्शित किया जा सकता है, उसी के आधार पर लिखा जाता था। लेकिन प्रसाद का जो मत था वो इससे भिन्न था, है ना, क्योंकि वे रंगमंच को नाटक का एक हिस्सा मानते हैं, नाटक का केंद्र नहीं। उनका विचार है कि नाटक के अनुरूप सुविधा जुटाना ये रंगमंच का काम है, है ना। अर्थात रंगमंच के अनुसार नाटक लिखना जरूरी नहीं है। मैं नाटक लिख दूंगा, उसके अनुसार किस तरह से रंगमंच को एडजस्ट किया जा सकता है, है ना, ये तो रंगमंच का काम है, है ना, ये तो उन लोगों का काम है जो रंगमंच को सजाते हैं, है ना। इसी कारण उन्होंने अपने नाटकों पर रंगमंच के दबाव को स्वीकार नहीं किया। भारतीय रंगमंच की विकास परंपरा पर चिंतन के बाद भी वे इसी निष्कर्ष पर पहुंचे कि नाटक रंगमंच को निर्धारित करता है, रंगमंच नाटक को नहीं, है ना। तो ये तो उनका विचार था।
है ना। और इस विचार के कारण ही उनके नाटकों को मंचित करना काफ़ी कठिन था, है ना। बड़े बड़े डायलॉग होते थे, है ना, संस्कृतनिष्ठ भाषा का वो प्रयोग करते थे, है ना, बहुत सारे पात्र होते थे, बहुत सारा दृश्य होता था और स्टेज में इन सबों को एडजस्ट करके समन्वय बना के उसको प्रदर्शित करना बहुत ही कठिन होता था, है ना। प्रसाद के समय हिंदी के क्षेत्र में पारसी रंगमंच और भारतेंदु रंगमंच प्रचलित थे। आप जानते हैं कि नाटक को साहित्यिक विधा के रूप में प्रतिष्ठापित करने का श्रेय भारतेंदु हरिश्चंद्र को जाता है और उन्होंने ही हिंदी नाटकों का मंचन प्रारंभ कराया, है ना। तो एक तो उनका रंगमंच का जो पद्धति था वो था, और दूसरा पारसी रंगमंच पद्धति वो भी काफ़ी चल रहा था उस समय, है ना। लेकिन ये जो पारसी रंगमंच था ये तो पूर्णतः व्यावसायिक था और भारतेंदु का जो रंगमंच था वो भी अव्यवहारिक और शौकिया, मतलब वो ऐसे शौक के तौर पर तौर पर किए थे। प्रसाद को दोनों ही रंगमंच पसंद नहीं थे, क्योंकि पारसी रंगमंच दर्शकीय संदर्भ, सांस्कृतिक अभद्रता, कृत्रिम प्रदर्शन प्रणाली से ग्रस्त था और भारतेंदु रंगमंच के साधन सीमित थे और प्रसाद मानते थे कि सीमित साधनों द्वारा समुन्नत सांस्कृतिक चेतना तथा नाटककार की कल्पना को विस्तार नहीं दिया जा सकता है, है ना। तो ये दोनों ही जो परंपरा थी, पद्धति थी, तो दोनों में दोष निकाल दिए, है ना। तब इनके लिए क्या ऑप्शन बचा? तो इनके लिए ऑप्शन ऑप्शन बचा कि हिंदी नाटक के लिए नया रंगमंच का तरीका सोचा जाए, है ना। उन्होंने इस तथ्य पर ध्यान ही नहीं दिया कि उनके रचित दृश्य को किस प्रकार साकार किया जा सकेगा, है ना। और इसी कारण उनके नाटक रंगमंच के लिए चुनौती बन गए। उनके नाटक यथार्थवादी रंगमंच की प्रतीकात्मक पद्धति तथा भारतीय नाट्य परंपरा की नृत्यमूलक अभिनय में मंचित किए गए, परंतु फिर भी कुछ अभिव्यक्त होने से रह गए, है ना। इसका प्रमुख कारण उनका कठिन दृश्य विधान था, है ना। तो मतलब मंचित करना थोड़ा सा कठिन ही था। अब जैसे उस समय थिएटर में शो करना था कि एक बार क्या हुआ कि वे कुंभा के बांध टूट जाने से जल में बह गए, है ना। अब इस दृश्य को है ना, मंच पर दिखाना उस समय क्या था, काफ़ी कठिन था, है ना। अगर वो रंगमंच को ध्यान में रख कर लिखते नाटक तो वो भी उसी तरह का बात लिखते कि जिसको क्या किया जा सकता था, मंचित किया जा सकता था। लेकिन वे कभी ऐसा नहीं सोचे, वे लिख दिए। अब उसको कैसे मंचित करना है वो तो मंचित करने वाला ही समझे। ये दिक्कत है। असल में प्रसाद जी को लगता था कि अगर हम रंगमंच को ध्यान में रखते हुए नाटक को लिखेंगे तो उस नाटक में जो कुछ हम व्यक्त करना चाहते हैं, जो मेरा भाव है, वो ठीक से उसमें समा नहीं पाएगा, है ना। तो ये उनके साथ बात थी। अब देख लेते हैं स्कंदगुप्त में दृश्य योजना और रंगमंचीयता, है ना। तो इस स्कंदगुप्त जो कथानक है इसमें कुल तैंतीस दृश्य है, है ना। तो ये भी एक बड़ा चैलेंज है, उतना बार पर्दा को क्या करना है, बदलना है। इतने दृश्यों को रंगमंच पर परिवर्तित करना समय लेने वाला और अव्यवहारिक लगता है। इतने दृश्यों में कुछ दृश्य ही दर्शकों की रुचि बढ़ाते हैं, शेष तो उन्हें बोर ही करते हैं, है ना। बहुत लंबा नाटक मंचन बैठकर देखते रहना भी काफ़ी कठिन हो जाता है और इनका जो नाटक तो काफ़ी लंबा हो जाता था। अलग-अलग दृश्यों को परिवर्तित करने में भी समय अधिक लगने से रंग कार्य अरुचिकर हो जाता था, है ना। एक एक बार करके जो क्या है उस स्टेज का जो पर्दा चेंज किया जाता था, सीन चेंज किया जाता था, काफ़ी टाइम भी लगता था, थोड़ा अरुचिकर भी लगता था। और नाटक का जो मूल सौंदर्य था उसकी गत्यात्मकता में है और इससे गत्यात्मकता क्या है, टूट जाता था। इसी कारण स्कंदगुप्त का कुछ रंगकर्मियों ने प्रतीकात्मक रूप में मंचन करने का प्रयास तो किया, क्योंकि इससे हर नए दृश्य में पर्दा गिराने उठाने की जरूरत नहीं होती। लेकिन स्कंदगुप्त का कथानक कठिन और उलझा हुआ है, जिससे प्रतीकात्मक रंग विधान भी अपेक्षित परिणाम नहीं दे पाता। उदाहरण के लिए कुंभा के बांध का टूटना और उस जल में स्कंदगुप्त का सेना सहित बह जाना, इसको मंच पर प्रदर्शित करना उस समय के लिए असंभव था। और प्रतीकात्मक रूप से भी इन दृश्यों का संकेत अपेक्षित प्रयोजन को सिद्ध नहीं कर पाता, है ना। स्कंदगुप्त जैसे नाटक के दृश्य भारतीय प्राचीन काव्यात्मक रंगशाला, भित्ति चित्रों एवं नाट्यधर्मी संकेतों से रंगमंच पर प्रस्तुत किए जा सकते थे, लेकिन ऐसी रंगशालाएं उस समय अब सुलभ नहीं थी, है ना। जैसे स्कंदगुप्त में हत्या, युद्ध, शमशान आदि का दृश्य भारतीय नाट्य परंपरा में वर्णित है, जिससे इस नाटक को भारतीय रंग विधान में भी मंचित नहीं किया जा सकता।
हालांकि यह माना गया कि SKANDGUPTA की दृश्य योजना में प्रसाद पारसी रंगमंच से प्रभावित तो थे, परंतु चित्रांकित पर्दों द्वारा मंचित दृश्य योजना द्वारा प्रस्तुत करने पर यह नाटक रंगमंचीय दृष्टि से असफल ही रहा, जो उसकी दृश्य योजना की दुरूहता को दिखाता है, है ना। तो पहले तो ये बताया गया कि जो पारसी रंगमंच था वे इसका विरोधी थे, हाँ, लेकिन बाद में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किए, है ना, कि वो जो पारसी रंगमंच था उसका सहायता थोड़ा लेना भी पड़ा, लेकिन लेने के बाद भी मंचन करना उनके नाटकों को थोड़ा दुरूह काम था, है ना। SKANDGUPTA की दृश्य योजना सरल न होने के कई कारण हैं, है ना। कुछ दृश्य विषम है तो कुछ सघन और कुछ नाटकीय तो कुछ शिथिल, अनाटकीय, उबाऊ, जिससे प्रस्तुतिकरण का प्रभाव बिखर जाता है, है ना। और अब SKANDGUPTA में भाषा, संवाद और अभिनय, है ना, ये सब का किस तरह से प्रभाव पड़ा, है ना। तो प्रसाद के नाटकों की क्लिष्ट चित्रात्मक, आलंकारिक एवं गीतात्मक भाषा, लंबे संवाद इसके अभिनय की कठिनाई के अन्य कारक हैं, है ना। तो मंचन करने में इसलिए भी दिक्कत है कि भाषा संस्कृतनिष्ठ, आलंकारिक, गीतात्मक, लंबे लंबे संवाद, है ना, तो क्या है, अभिनय के लिए सब कठिन काम है, है ना। SKANDGUPTA की भाषा काव्यात्मक है, जो कि नाटक के लिए ठीक से उपयुक्त नहीं है, यह भी समस्या है। तथा भाषा और संवाद भी अभिनय व्यंजक गति को नहीं बढ़ाते। उसका भाषा संस्कृतनिष्ठ, संधि समास युक्त क्लिष्ट भाषा है। सभी पात्र इसी तरह की क्लिष्ट भाषा का प्रयोग करते नजर आते हैं, चाहे उनका सामाजिक स्तर कैसा भी हो। अर्थात सामान्य व्यक्ति भी इसी तरह का भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, जो विद्वान हैं वे भी इसी तरह के भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, है ना। तो इससे जो अलग पहचान सबका पात्रों का बन पाता है वो बन नहीं पाती, है ना। पात्रानुसार भाषा का प्रयोग अभिनय को विश्वसनीय और प्रभावी बनाता है, वो भी इसमें कमी दिखाई देता है। SKANDGUPTA की भाषा और संवाद भी कठिन है, परंतु उसमें नाटकत्व का अभाव नहीं है, क्योंकि प्रसाद को सर्जनात्मक स्तर की भाषा के नाटकीय मर्म की पहचान थी। स्वर के आरोह अवरोह में यह नाटकीय नाटकीयता झलकती है। भाषा में निहित क्रिया व्यापार के संकेत तनावपूर्ण स्थितियों में नाटकीयता अक्षुण्ण है। अर्थात सारे जो दोष ही हैं ऐसा नहीं, कुछ खूबियां भी है, है ना। सात्विक अभिनय मुद्राएं भी नाटकीयता से युक्त है। यदि SKANDGUPTA की भाषा की अतिरंजिता को कम कर दिया जाए, है ना, तो नाटक का क्या है, मंचीय आलेख तैयार करने से इसका प्रदर्शन प्रभावी रूप से संभव भी है, है ना। SKANDGUPTA की भाषा पर समग्र दृष्टि डालें तो इसकी भाषा क्लिष्ट जरूर है। भावुकता का उन्मेष होने या पात्रों के अंतर्द्वंद एवं उफापोह की स्थिति में नाट्य स्थितियों में भी भाषा कठिन तो है, किंतु व्यवहारिक, सूचनात्मक, तनाव, व्यंग, हास आदि प्रसंगों में भाषा सरल तथा सुगठित भी है। अर्थात भाषा का प्रयोग किस प्रसंग में हुआ है इससे भी क्या है ये निर्भर करता है। कुछ प्रसंगों में ये सरल भाषा का प्रयोग करते हैं और कुछ प्रसंगों में क्लिष्ट भाषा का प्रयोग करते हैं, है ना। अब अगर गीत सृष्टि का बात करें या गीत योजना क्या है, है ना, उसके नाटक में क्या है, कई गीत भी है ना। तो प्रसाद के नाटकों में गीत योजना भी है जो उसके मौलिकता का परिचय देती है। इसके द्वारा संवेदात्मक क्षणों को अभिव्यक्त करने के लिए गद्य संलापों को सक्षम न पाने पर उन्हें गीतों में रूपांतरित करने का प्रयास किया गया है। इससे नाटक की जो गत्यात्मकता है, है ना, वो बाधित हुई है, है ना। अर्थात एक प्रसंग चल रहा है, है ना, अब उसमें अचानक से एक गीत आ गया, है ना, तो जो उसकी गति है वो गति टूट जाती है ना। गीत रचना से दर्शक भी कथा सूत्र से थोड़ा बहुत भटक ही जाते हैं, क्योंकि नाटक के मूर्त व्यापार और प्रगीतों में असामंजस्य की स्थिति बनी रहती है। गीत चरित्र के अंतर्बाह्य व्यापार को तो सुलभ बनाते हैं, किंतु नाटक की गति को मंद कर देते हैं, है ना। SKANDGUPTA में कई गीत हैं जो पात्रों के स्वभाव, कथानक के भाव सौंदर्य, अंतर्वस्तु से प्रवाह को व्यंजित करते हैं। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि SKANDGUPTA में गीत योजना काव्यात्मकता को सुदृढ़ करती है। गीतों से अंतर्वस्तु का विस्तार होने के साथ बाह्य वस्तु का भी जुड़ाव हुआ है। नाट्य व्यापार को दिशा देने, पात्रों की चारित्रिक एवं संवेदनात्मक अनुभूति को उभारने में मदद मिलती है, किंतु इससे नाटक का अभिनय शिथिल होकर दर्शकों को बोर करता है। समग्रतः SKANDGUPTA की संरचना जटिल है। पात्रों और दृश्यों की अधिकता रंगमंच की सीमा से बाहर है।
अनेक रूपों में पात्रों की उपस्थिति समूहीकरण को समाप्त करती है। भाषा और संवादों की जटिलता भी अभिनेता के लिए कठिनाई उत्पन्न करती है और उसका अभिनय सही रूप से हो ही नहीं पाता। अतः सभी दृष्टियों से SKANDGUPTA की अभिनेता बहुत दुरूह है, जो इसे अभिनय की नाट्य दृष्टि से दूर ले जाती है, है ना। तो पूरे वीडियो को अगर समराइज किया जाए तो यही अर्थ हुआ कि उनका जो नाटक था उसको मंच पर मंचित करना दुरूह कार्य था या फिर कठिन कार्य था। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं, चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।